उत्तर प्रदेश में सात विधानसभा क्षेत्रों में उपचुनाव हो रहे हैं और इसको लेकर के कहा जा रहा है कि सरकार के लिए बहुत प्रतिष्ठा का विषय है, इसलिए कि सत्ता में YogiAdityanath हैं और विपक्ष में अखिलेश यादव सत्ता के फेल्योर का दावा कर रहे हैं कि YogiAdityanath ने पिछले तीन सालों में कोई विशेष काम नहीं किया है, रोजगार नहीं दिया है और निजीकरण एक बड़ा मुद्दा है जो उत्तर प्रदेश ही नहीं बल-, बल्कि पूरे देश के लिए चर्चा का विषय है। ऐसे में यह मल्हनी विधानसभा का, जौनपुर के मल्हनी विधानसभा का क्षेत्र है और सैदनपुर एक गाँव है, वहां पर हम लोगों के बीच हैं और जानना चाहेंगे कि आखिर चुनाव में क्या मुद्दे हैं जिसको लेकर के वह जनता, जनता क्या कुछ नेताओं से चाहती है, सरकार से चाहती है। और यहाँ पर SamajwadiParty ने अपना प्रत्याशी तो उतार दिया है, लकी यादव को यहाँ पर, अ, मैदान में उतारा गया है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने अभी पत्ते नहीं खोले हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर लकी यादव के टक्कर का प्रत्याशी खोज रही है। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
लालचंद मौर्य।
लालचंद जी, यहाँ पर आप लोगों के क्या मुद्दे हैं, कैसे आप नेता चुनते हैं?
नेता स्वच्छ हो और हाँ।
नहीं, मुद्दे क्या है? आप लोग आखिर नेता तो चुन लेते हैं, लेकिन नेताजी जब आते नहीं कभी तो फिर?
बेरोजगारी है और किसानों की समस्या है, यही सब मुद्दा है।
आप खेती करते हैं?
हाँ, खेती करते हैं।
तो खेती का क्या हाल चाल है पिछले साढ़े तीन साल में?
बहुत स्थिति डामाडोल है।
काहे डवाडोल है, क्या नहीं मिल रहा है आपको?
फर्टिलाइजर है वो भी महंगा मिल रहा है, विद्युत की सप्लाई जो है वो भी ठीक से नहीं हो रही है। और सब कोई मुद्दा नहीं।
अभी तो मुख्यमंत्री जी कह रहे थे कि किसानों का जो उत्पादन होता है वो अच्छे दामों में बिक रहा है और किसान खुशहाल है। क्या आप खुशहाल नहीं हैं?
नहीं, कोई कुछ <coughs> खुशहाल कोई किसान नहीं है।
कितने बच्चे हैं आपके पास?
दो।
तो बच्चों को पढ़ाने लिखाने के लिए आपको जो संसाधन चाहिए, पैसे कौड़ी चाहिए, वो आपके पास हो जाते हैं कि नहीं हो जाते हैं?
नहीं हो जाते, नहीं होता।
देखिए, आम लोगों का भी दर्द है। हालांकि लॉकडाउन के बाद लोग परेशान भी हुए हैं कि बच्चों को पढ़ाने के लिए लोगों के पास पैसे नहीं हैं, फीस माफ़ हो जाए इसके लिए लोग गु-, गुहार लगाते रहे हैं शहर से लेकर के गांव देहात तक, लेकिन सरकार इसकी नहीं सुनी है। क्या नाम है भाई साहब आपका?
दयाराम मौर्य।
क्या करते हैं मौर्य जी?
मैं रिटायर हूँ इस समय पशुपालन से।
कहाँ से रिटायर हैं? देखिए, पशुपालन विभाग से आप रिटायर हैं, आपकी जिम्मेदारी थी गांव देहात में पशुएं बहुत अच्छी तरीके से दूध दें और लोग बड़े खुशहाल हों, तो पिछले साढ़े तीन साल में क्या कुछ आपको देखने को मिला?
कुछ देखने को नहीं मिला, इतना भ्रष्ट सरकार हमने कभी देखा ही नहीं।
नहीं, क-, क्या भ्रष्ट हुआ? मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि भ्रष्टाचार खत्म होगा, जड़ से खत्म होगा।
नहीं नहीं, खत्म नहीं हुआ, बल्कि और बढ़ा है, बहुत ज़्यादा बढ़ा है, हर स्तर पर बढ़ा है।
हम्म। कहें पशु आपको दिखते नहीं क्या रोड पर?
खूब देखते हैं, खूब देखते हैं, पूरा फसल मतलब बो के आइए, बिहान भर पता लगा सब चर जाते हैं।
हम्म। तो ये बताइए, सात सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, आपको क्या लगता है क्या रिजल्ट आएगा?
मुझे तो लगता है हंड्रेड परसेंट सपा आएगी सातों पर।
लेकिन उसमें एक ही सीट ऐसी है मल्हनी, जहां पर SamajwadiParty की पैतृक सीट रही है, बाकी सीटें तो भारतीय जनता पार्टी की हैं।
वो सब हार जाएंगे, निश्चित हार जाएंगे BJP.
हम्म। भाई साहब आपका क्या नाम है? अच्छा आप क्या नाम भाई साहब आपका?
सुनील यादव।
सुनील जी, इस बार चुनाव में कहा जा रहा है कि मल्हनी सीट भी मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमको चाहिए, तो आप क्या मानते हैं, आप लोगों के क्या मुद्दे हैं?
एकदम मिलेगा, एकदम सपा के खाते में जाएगा मल्हनी सीट।
हम्म।
जी जी, और सातों विधानसभा जाएगा।
हम्म। क्या नाम है आपका?
प्रमोद कुमार यादव।
अच्छा प्रमोद, प्रमोद जी, यहाँ पर यादवों की संख्या बड़ी ज़्यादा बताई जाती है, बताया जा रहा है कि आधे तो यादव ही हैं पूरे मल्हनी में, इसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी जीत का दावा कर रही है।
नहीं, ये गलत बात है, ऐसा कुछ नहीं।
हम्म।
देखिए, मैं बता रहा हूँ, मैं एम ए बी एड हूँ और वर्तमान में जो ये बेरोज़गारी वाला मामला है, मान लीजिए इस समय जो ये उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती जो चल रही है, दो साल से इसमें हम लोग इतने मानसिक रूप से इतने डिस्टर्ब हो चुके हैं कि ये, ये सरकार की जो नीति है ये बिल्कुल गलत है। ये हम लोगों को केवल बेवकूफ़ बना रही है, ये नियुक्ति करना नहीं चाह रही है और जो भी काम ये कर रही है ये बदले की भावना से मतलब ये काम करना मतलब कर रही है। इस वजह से हम लोग तो मतलब पूरी तरीके से चाह रहे हैं कि ये सातों सीट जो है ये उपचुनाव की ये सपा के खाते में जाए।
अच्छा ठीक है भाई साहब, आपका क्या नाम है?
जी सत्य प्रकाश।
पूरा नाम बताइए।
सत्य प्रकाश यादव।
तो ये बताइए, आप जब आप ग्राम प्रधान भी हैं यहाँ के, यहीं के?
जी ग्राम ग्राम सभा पालपुर बगल के।
अच्छा ग्राम प्रधान हैं, तो ये बताइए आप ग्राम प्रधान हैं, बड़ी जिम्मेदारी आपके ऊपर है, शौचालय वौचालय सबको दिए हैं कि नहीं?
जी। जी शौचालय ओ डी एफ कराया गया था शौचालय मतलब मिला मगर इसे उसका सारी व्यवस्था कम पैसे की वजह से उपयोग नहीं हो पा रहा है जैसे पानी की सप्लाई नहीं उसमें दिया गया।
हम्म हम्म
हाँ।
अच्छा अच्छा, चलिए पानी की सप्लाई नहीं हुई कोई बात नहीं, लेकिन ध्यान रखिए भाई, ये शौचालय बड़ा योजना है सरकार की, सबके घर में शौचालय हो। क्या नाम है आपका?
सौरभ कुमार मौर्य।
तो सौरभ जी ये बताइए कि पहले जब अखिलेश यादव की सरकार थी तो खूब कहा जाता था कि यादव अफसर चारों तरफ दिखाई पड़ रहे हैं, छियासी में छप्पन यादव हो गए हैं, अब क्या दिख रहा है आपको?
अब तो हमें योगी राज दिख रहा है, ठाकुरों और पंडितों का दबदबा है और किसी का कुछ चल नहीं रहा है।
क्या नहीं चल रहा है आपका? आपका तो डिप्टी सीएम बना के बैठा दिया है, कह रहे हैं आप चल नहीं रहा है।
अरे उन्हें कठपुतली की तरह रखा गया है, मुख्य तो योगी जी हैं।
डिप्टी सीएम केशव मौर्य से कभी आप मिले हैं?
नहीं, मैं तो अभी मेरा सौभाग्य नहीं हुआ उनसे मिलने का।
हम्म, तो सौभाग्य मिलेगा तो फिर क्या बात करेंगे?
उनसे यही बात किया जाएगा कि आप जिस तरह सरकार में है इस समय BJP में, तो जिस तरह आप जनरलों को वो अपनी सारी सुविधाएं दे रही हैं, तो उनसे कहा कहेंगे हम कि जिस उसी तरीके से हमें ओबीसो वाल ओबीसी वालों को भी सुविधाएं दिया जाए।
आप करते क्या हैं?
मैं बीएससी एग्रीकल्चर कर रहा हूँ।
तो बीएससी एग्रीकल्चर करके क्या बनना चाह रहे हैं?
अरे हम तो बनना तो चाहते हैं, लेकिन इस सरकार से इस तरह लगता है कि पढ़ाई से मन टूट गया है।
नहीं, पढ़ाई से काहे मन टूट गया?
अरे रोज़गार सीटें नहीं निकल रही हैं तो क्या किया जाए? और हम लोग उसके बाद सोचते हैं कि मान लीजिए किसी तरह इस रोज़गार नहीं देंगे तो हम लोग कृषि करेंगे तो कृषि में भी बाधाएँ आ रही ना फर्टिलाइज़र मिल रहा है ना कुछ और वो छोड़िए सब सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो है पशु छोड़ दिए हैं, खुले जानवर छोड़ दिए हैं, उनसे भी नष्ट हो जाते हैं फ़सलें तो क्या क्या किया जाए?
अच्छा, मुख्यमंत्री जी से क्या कहना चाहेंगे?
मुख्यमंत्री जी से यही कहना चाहूँगा, जिस तरह आप जनरलों का देखभाल कर रहे हैं, सुविधाएँ दे रहे हैं, उसी तरह से आप ओबीसी और एस सी एस टी वालों का भी ध्यान रखें।
नाम है आपका? ठीक है, धन्यवाद।
भानु प्रताप मौर्य समाजवादी लोहिया वाहिनी जिला अध्यक्ष हैं और शाक्य मौर्य कुशवाहा महासभा के जौनपुर महामंत्री भी हैं।
तो ये बताइए, इस उपचुनाव में आप लोगों के क्या मुद्दे हैं?
देखिए, वास्तविकता ये है कि आज पूरे प्रदेश में एक ही मुद्दा बचा हुआ है और वो मुद्दा है जनता के शोषण का। और जनता में छात्र भी आते हैं, मजदूर भी आते हैं, किसान भी आते हैं और यहाँ पे सबसे ज़्यादा दिक्कत तो किसानों का संकट खड़ा है।
क्या संकट है किसानों का?
इनके छुट्टा पशु जो है, किसान रात में बेचारा जो है रखवाली करता है और एक तरफ ज्यों सोता है दूसरी तरफ जो चढ़ कर जा रहे हैं।
क्या गौशाला नहीं बनी है क्या आपके यहाँ विधानसभा में?
गौशालाओं की हालत आप भली भांति परिचित हैं, ये किसी से कहने की आवश्यकता नहीं है। एक तरफ पशु अंदर जाते हैं और दूसरी तरफ बाहर आ जाते हैं।
नहीं तो दूसरी तरफ से बाहर आ जा रहे हैं तो आप इस मुद्दे को लेकर के आंदोलन क्यों नहीं करते हैं? सड़कों पर क्यों नहीं आते हैं? शिकायत डीएम से क्यों नहीं करते हैं?
जनता ने डीएम के यहाँ अर्जी दे दे के और एसडीएम साहब के यहाँ अर्जी दे देकर जो थक हार चुकी है, उसके पास कोई विकल्प नहीं बचा हुआ है। ठीक है, धन्यवाद।
तो समस्या लोगों की यह है कि नौकरियां निश्चित रूप से नहीं मिल रही हैं, यह एक बड़ा दर्द है और सभी लोग यह चाह भी रहे हैं कि जिस तरीके से बाकी लोगों को नौकरियां मिलती हैं उसी तरीके से मिलें। भाई साहब, क्या हाल चाल है?
हाँ, ठीक है अभी।
क्या नाम है आपका?
संदीप मौर्य।
संदीप जी, क्या ऐसा है क्या जो अभी कह रहे थे कि हम सब लोगों को नौकरी नहीं मिल रही है, किसी और को मिल रही है, क्या ऐसा है क्या?
हाँ देखिए अभी ये योगी की गवर्नमेंट में योगी जी के गवर्नमेंट में ज़्यादातर जो नौकरियाँ निकली हुई हैं या वैकेंसियाँ फिलअप हो रही हैं वो जो है सवर्ण जातियों को मिल रही हैं। ओबीसी या एस सी एस टी के कैटेगरी की जो भी वैकेंसियाँ हैं उन पे सवर्ण जाति के लोगों को बैक बैक एंड से जो है उनको फिलअप किया जा रहा है जो कि गलत है। इस मामले में गवर्नमेंट को पारदर्शिता बरतनी चाहिए और जिनका हक है उन वैकेंसीज़ पे मतलब कि एस सी एस टी या ओबीसी का है उनकी पूरी वैकेंसियों को फिलअप उनके अधिकारों के तहत किया जाना चाहिए और इस पे जो है काफ़ी कुछ किया जाना बहुत ज़रूरी है।
आप कैसे कह रहे हैं कि मतलब ओबीसी एससी के साथ दो एम दर्जे का व्यवहार है, आपके पास कोई सबूत है?
नहीं देखिए एक जो अभी पीसीएस का पी आईएएस वाला भी एग्ज़ाम हुआ है ना उसमें तो उसमें जो हमारे डायरेक्ट वैकेंसी फिलअप की बात हुई है तो उसमें कई सारे पोस्ट जो है फिलअप हुए हैं। तो उसमें जो बड़े लेवल के कंपनीज़ के सीईओज़ हैं या फिर मैनेजिंग डायरेक्टर्स वगैरह हैं, वो सारे जो है टॉप कंपनियों से उठाए गए हैं। और most of the private sectors में जो एमडी हैं, सीईओज हैं, डायरेक्ट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, सभी जो है सवर्ण कैटेगरी से मोस्टली हैं। और उन्हीं को उठा करके हमने जो है आ, सरकारी सेक्टर के टॉप रैंक्स पे उनको जो है डायरेक्टली इंटरव्यू करके या डायरेक्टली फिलअप कर दिया हुआ है। तो ये जाहिर सी बात है कि आप करना ही नहीं चाहते हैं एस सी एस टी।
ये तो मोदी सरकार की बात है, हम यो, योगी सरकार की बात बताइए।
मोदी सरकार की ये सेम वही वही चीज़ तो योगी गवर्नमेंट भी कर रही है। जो मोदी सरकार की नीति है वही योगी गवर्नमेंट की नीति है।
तो इस बार यहाँ पर विधानसभा उपचुनाव में क्या मुद्दे हैं आप लोगों के?
देखिए, पहला मुद्दा तो हमारा जो है वो विकास का है। हमारे आप जौनपुर में सा, साफ देख सकते हैं, सड़कें जो है बदहाल व्यवस्था में हैं। फ्लाईओवर दस साल से दस से पंद्रह साल हो गए हैं, अभी तक फ्लाईओवर नहीं बना हुआ है। कहीं का भी कोई काम कंप्लीट नहीं हुआ है। मोदी के मोदी सरकार और योगी की जो सरकार यहाँ पे आई है वो विकास के मुद्दे पे आई है, रोज़गार के मुद्दे पे आई है, जो कि दोनों तरफ से वो शून्य है जो। और आ, हमें हम पूरे प्रदेश की बात नहीं करेंगे, हम केवल अपने डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे। यहाँ पे विकास बिल्कुल जीरो है। आप जा कर के सड़कों पे देख सकते हैं, हर जगह पे जो है सड़कें टूटी फूटी हैं। हमारे गांव की सड़क जो है आज से दस साल पहले की बनी हुई है, अभी तक नहीं बनी है, ना इसकी रिपेयरिंग हुई है, ना ही ये सड़क जो दोबारा बनने के लिए पास हुआ है।
केशव मौर्य जी कहते हैं कि सड़कें गड्ढा मुक्त हो गई हैं।
नहीं, मौर्य जी की ये जो सड़कें गड्ढा मुक्त वाली आ, आ, उक्ति है ना, ये चुनाव के टाइम की भी थी, लेकिन उसके चुनाव के बाद जब उनको उप सीएम का दर्जा दिया गया, उसके बाद से उनके सारे काम जो है नगण्य हो गए हैं। उनको जो है एक तरीके से बाइकआउट किया गया है, उनके जो अधिकार क्षेत्र थे वो मिनिमाइज़ कर दिए गए हुए हैं। बाकी और जो सवर्ण कास्ट के लोग हैं, ऊपर पदाधिकारी हैं, उन्हीं का जो है दबदबा है इस।
ठीक है भाई साहब, धन्यवाद। भाई साहब क्या नाम है आपका?
अखिलेश कुमार मौर्य।
अखिलेश जी, ये बताइए कि निजीकरण आजकल मुद्दा है कि नहीं है?
ये तो हम नहीं जानते, लेकिन हम ये जानते हैं जो प्रॉब्लम है किसान को लेकर के, जिससे जो पशु छूटे हैं, तो ये भी देश का संचालन होता है बाई की बाई फार्मर द्वारा होता है। जो भी खाने पीने की योग्य चीज़ें हैं वो भी पैदा करते हैं। तो जो पशु छूटे हैं तो उसको रात बिरात चल जाते हैं पशु, तो इससे किसान काफ़ी प्रभावित हैं। फिर उसके बाद जो रोड प्रॉब्लम है, रोड पे बहुत लोगों का एक्सीडेंट हुआ तो उसमें लोगों की जाने गई और हाथ पैर टूटा, तो इससे मैं दुखी हूँ।
अखिलेश मौर्य जी आप करते क्या हैं?
टीचिंग करते हैं।
कहाँ पर, मतलब किस मतलब विश्वविद्यालय में
नहीं, city public school, private college.
या सिटी पब्लिक स्कूल में? आप ये बताइए शिक्षण व्यवस्था का इस समय क्या हाल है?
शिक्षा व्यवस्था का देखिए, किसी पक्ष में बात नहीं कर रहे हैं। ये व्यवस्था मैं जब से जानने लायक हुआ हूँ तब से सही नहीं है। चाहे BJP का सरकार हो, चाहे सपा का सरकार हो, चाहे बसपा हो, कोई मतलब सर्विस सही नहीं है हंड्रेड परसेंट।
तो मल्हनी में चुनाव हो रहा है, आपको जानकारी है?
यस, बिल्कुल जानकारी।
तो उपचुनाव में क्या मुद्दे हैं आप लोगों के?
मुद्दे सर ये है कि अच्छी सरकार आए, जो वादा नहीं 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 नहीं, समस्या ये है कि जो प्रॉमिस करे, प्रॉमिस के अकॉर्डिंग वो केवल 25 परसेंट वर्क कर जाए, तब पर भी हम लोग बेनिफिट में हो जाएंगे।
सरकार तो चली रही है, उपचुनाव तो एक विधानसभा सीट की बात है। हम्म,
केवल 25 परसेंट
हम्म। मतलब सरकार 25% काम नहीं करती।
करबे नहीं करती।
अच्छा, कर, कर, करती नहीं है। भाई साहब क्या नाम है आपका?
शशांक कुमार मौर्य।
शशांक जी, ये बताओ, ये कह रहे हैं 25% सरकार काम ही नहीं करती, क्या ऐसा है क्या?
नहीं, 25 परसेंट करना चाहिए।
क्या ऐसा है क्या?
फिफ्टी फिफ्टी तो हमको दिख रहा है अभी।
हम्म,
आए वही अखिलेश की सरकार में जो हुआ था वही इसमें हो रहा है। अखिलेश में क्या था, ओबीसी का ज़्यादा मान्य था, इसमें इसमें तो जनरल का मान्य ज़्यादा है। शिक्षा के स्तर पर।
ओबीसी का क्या ज़्यादा था?
अरे वही वैकेंसी वैकेंसी जो पहले निकलती थी वही ज़्यादा मान्य था। और क्या।
क्या नाम भाई साहब आपका?
हर्ष मौर्य।
हर जी, क्या करते हैं आप?
पढ़ाई।
नहीं, पढ़ाई में क्या, किस बीए कर रहे हैं?
बीए। हाँ, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से।
कहाँ से कर रहे हैं? आप इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं। आपको पता है कि इलाहाबाद ने हमारे देश को प्रधानमंत्री तक दिए हैं?
हाँ, चार प्रधानमंत्री दिए हैं।
तो चार प्रधानमंत्री दिए हैं और उस शिक्षण संस्थान से आप पढ़ रहे हैं, वहाँ क्या कुछ माहौल है ये बताओ।
बहुत ही गंदा माहौल है वहाँ पर, चुनाव नहीं हो रहा, अक्सर वहाँ पे धरने प्रदर्शन होते रहते हैं और पढ़ाई सही होती ही नहीं वहाँ पे।
पढ़ाई क्यों नहीं हो पा रही है?
प्रोफेसर आते ही नहीं पढ़ाने।
अब तो केंद्र में भी वही सरकार है, प्रदेश में भी वही सरकार है, अब क्या समस्या आ गई?
हाँ। हाँ, वही प्रोफेसर नहीं पढ़ाने आते, बस बस वो गेस्ट फैकल्टी आके पढ़ा के चली जाती। इस समय तो क्लास ही नहीं चल रही है।
नहीं, अब तो कोरोना है, कोई बात नहीं, बाकी इसके पहले क्या समस्याएं थी वहाँ पर?
हाँ, सत्रह सितंबर से कहे थे ऑनलाइन क्लास चलाने के लिए, ऑनलाइन क्लास भी नहीं चल रही है। हाँ, यही प्रॉब्लम है। शिक्षा शिक्षण बहुत करा खराब चल रहा है और बेरोज़गारी अपनी चरम सीमा पर है। पाँच सितंबर और नौ सितंबर को इतना बड़ा प्रदर्शन किया गया, उस उसके चलते सरकार ने एन टी पी सी का पंद्रह दिसंबर से दिया है परीक्षा डेट। अभी देखिए वो करा पाते हैं कि नहीं।
अच्छा बताइए, आप लोग युवा हैं, आजकल बिजली कंपनियों का निजीकरण एक बड़ा मुद्दा है। अभी दो दिन पहले ही पूरा अंधेरा हो गया था प्रदेश में कई जगहों पर। क्या मानते हैं, बिजली का निजीकरण होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए निजीकरण, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर हो जाने पर हम सरकारी पदें कम हो जाएंगे, जिससे और ज़्यादा बेरोज़गारी बढ़ेगी। हाँ,
और रेलवे का भी कई ट्रेनों का, कई रेल रूटों का और रेल के जो स्टेशन होते हैं उसका निजीकरण कर दिया गया है, इसको लेकर आप लोग क्या सोचते हैं?
हाँ, उसका भी निजीकरण नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमें क्योंकि रेलवे में भारत में सबसे ज़्यादा वैकेंसी रेलवे में ही आती है। हर साल एक डेढ़ लाख आती है, उसमें सबसे ज़्यादा बच्चे भर्ती होते हैं और बेरोज़गारी उससे कम होती है। अगर इसका निजीकरण करेंगे तो बेरोज़गारी और भी बढ़ेगी। हाँ,
अरे जानवरों को लेकर के मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि सभी जिलों में, सभी कहा जा सकता है जो विधानसभा क्षेत्र हैं वहाँ पर गौ सेंटर बनाए गए हैं और छुट्टा जानवर नहीं घूम रहे हैं। आपके यहाँ क्या हाल है?
हमारे यहाँ तो देख लीजिए बहुत ज़्यादा छुट्टा पशु घूम रहे हैं, सबको सब किसान अपना पैसा खर्च कर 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 घेरवा रहे हैं कि ताकि छुट्टे सांड न घुसे, इसलिए किसानों की किसानों की खर्चा ज़्यादा हो जा रहा है, जिससे पैदावार तो हो ही नहीं रहा है और खर्चा बढ़ रहा है।
अच्छा ठीक है, धन्यवाद। भाई साहब क्या नाम है आपका?
हमारा नाम पवन कुमार मौर्य है।
पवन जी ये बताइए कि हमारे डिप्टी सीएम जो केशव मौर्य जी हैं वो कहते हैं कि पूरे प्रदेश में गड्ढा मुक्त सड़कें हो गई हैं, सब कुछ अच्छा है, आपके इस विधानसभा क्षेत्र में क्या हालचाल है?
नहीं, ऐसा है सर कि हमारे जैसे जो विधानसभा में है जो गड्ढे हैं हैं गड्ढे, बशर्ते क्या है कि वो अब बैठे हैं एसी में, उनको पता नहीं है कि कहाँ क्या हो रहा है। जिस दिन वो रोड पे आ जाएंगे उस दिन उनको पता चल जाएगा। अब क्या है कि बिरादरी की वो अपना फ़ायदा उठा रहे हैं और कोई बात नहीं है।
नहीं तो बिरादरी का क्या?
जैसे वो मौर्य जो समाज है उसका वो फ़ायदा उठा रहे हैं बस सड़के, और कोई बात नहीं है। वो जिस दिन रोड पर आएंगे उस दिन उनको मालूम चलेगा।
अच्छा ये बताइए कि क्या आप लोगों का मौर्य समाज का जो नेता है, जो आप लोगों का कोई छोटा मोटा संगठन भी होगा, संगठन के लोग डिप्टी सीएम से मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं?
नहीं, हमारे जो मौर्य समाज में संगठन है, लेकिन वो जो संगठन के हैं वो भी बिक के ख़त्म हो गए हैं। बात ये दिक्कत है। संगठन है छोटा मोटा, ऐसा बात नहीं है, लेकिन वो भी अपना पैसा कौड़ी लेके बिक जाते हैं कि हमारा ये इतना मोड़ देंगे, इतना ये देंगे, आप लोग हमको पैसा कौड़ी हमको दीजिए, सब करके आप हटा देते हैं।
तो क्या मौर्य संगठन के नेता बिकते हैं?
बिल्कुल भी बिक जाते हैं, यही दिक्कत हुआ ना। नहीं बिकते तो आज हम लोग को इतना दिक्कत नहीं होता। अभी सपा हो जाएगा, हम लोग को सपा में भी दिक्कत होता है। सपा हो जाता है, उसमें पगड़ी बांध के यादव लोग निकल जाते हैं, कहेंगे कोरियत बा, यही दिक्कत हम लोग को होता है।
देखिए लोगों की समस्याएं हैं। SamajwadiParty जब आती है तो वहाँ पर यादव लोग पगड़ी बांध के निकल जाते हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, केशव मौर्य डिप्टी सीएम है, तो यहाँ पर भी लोग केशव मौर्य तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, संगठन बिक जा रहे हैं। युवाओं की समस्याएं हैं, वाकई में ऐसा नहीं होना चाहिए। और भाई साहब क्या नाम है आपका?
जी हमारा नाम अनुराग कुमार मौर्य जी।
तो अनुराग मौर्य जी क्या ये सही बात कर रहे हैं कि संगठन के लोग आपके बिक जाते हैं?
अब इनको महसूस हुआ होगा, अभी अपना दर्द बता रहे हैं। और
आपका क्या दर्द है? पूरे विधानसभा में कोई दर्द है आपका या नहीं है?
देखिए देखिए क्या है ना, हमारा बहुत पॉलिटिक्स में अनुभव नहीं है, लेकिन मैं एक बात जानता हूँ कि हमारा नेता चाहे किसी पार्टी का हो, वो समाज के बीच में आना चाहिए, चाहे विधायक हो चाहे सांसद हो। जब वो हमारे बीच में आएगा तो हम अपना समस्या उसको बताएंगे ना कि हमें क्या समस्या है।
अभी तक आपने केशव मौर्य से कौन कौन सी समस्याएं बताई हैं?
जी देखिए, अभी तो हमारा उनसे कोई मुलाकात ही नहीं हुआ है उनसे।
तो वो आएंगे आपसे मिलने?
नहीं, नहीं, जैसे कि मेरा मेरा सौभाग्य नहीं हुआ मैं उनसे मुलाकात कर सकूँ या।
अच्छा, आपका सौभाग्य नहीं आ रहा है।
जी जी।
चलिए सौभाग्य आपका आ जाएगा। भाई साहब आपका क्या नाम है? अच्छा आप नहीं बोलना चाहेंगे, कोई बात नहीं। क्या नाम है आपका?
हरे राम यादव।
तो हरिराम जी ये बताइए कि आपका तो यादव बाहुल इलाका है, तो इस बार तो किसका समर्थन रहेगा?
समर्थन भाई अखिलेश का ही रहेगा।
किसका रहेगा?
अखिलेश का ही रहेगा।
अच्छा बताइए, भाई साहब एक सवाल कर रहे हैं कि जब आपकी सरकार आती है तो यादव पगड़ी बांध के निकल जाता है, मौर्य जी को पूछता ही नहीं, और जब मौर्य जी की सरकार आई है तो केशव मौर्य नहीं पूछ रहे हैं।
नहीं नहीं, पगड़ी वो लोग भी बांधते हैं।
नहीं, अगली बार ये गलती करेंगे कि नहीं करेंगे बताइए?
गलती कोई नहीं कर रहा है, केवल पगड़ी बांधना चाहिए, पगड़ी बांध नहीं रहे। इस बार पगड़ी बांध लेंगे तो पगड़ी और मजबूत हो जाएगी।
हाँ हाँ।
हाँ, अगर मौर्य लोग हमारे पगड़ी बांध लेंगे तो सरकार और मजबूत हो जाएगी इस बार।
नहीं, मौर्य लोगों को आप भाई नहीं मानते हैं क्या?
नहीं मानते हैं तभी तो कह रहे हैं पगड़ी जो नहीं बांध रहे हैं इस बार बांध लें।
हम्म
उनकी जब पगड़ी रहेगी जो है तो लोग जो है समझेंगे ना नहीं ये पगड़ी वाले हैं। जहाँ चीज़ कह रहे हैं कि पगड़ी बांध के चले जाते थे वही चीज़ कह रहे हैं।
ठीक है ठीक है, मौर्य जी लोगों को ध्यान दीजिए। क्या नाम भाई आपका?
सुभाष यादव।
सुभाष जी, ये बताइए आपके इलाके में एक ही प्रत्याशी अभी तक आया है, वो है लकी यादव, पारसनाथ यादव के बेटे हैं, तो बाकी लोग प्रत्याशी क्यों नहीं उतार पा रहे हैं आपसे?
क्योंकि वो जान रहे हैं ना कि उनके टक्कर में कोई है ही नहीं, इसलिए अभी वो खोजने में, जैसे मुख्यमंत्री खोजने में जो है तीन हफ्ते लगा दिए थे, वैसे विधानसभा मल्हनी विधानसभा क्षेत्र में उनके टक्कर का कोई प्रत्याशी है ही नहीं, इसलिए वो खोजने में अभी व्यस्त हैं, इसलिए अभी कोई प्रत्याशी उतारने का उनका कोई उम्मीद उम्मीद दिख नहीं रहा है।
अच्छा ये बताइए, यहाँ पर तमाम अफसर बदल दिए गए, डीएम से लेकर के बाकी लोग तैनात कर दिए गए हैं, तो क्या इसका असर पड़ेगा चुनाव पर?
जी ये तो बिल्कुल पड़ेगा, क्योंकि अब नहीं तो वो तो वोट तो पड़ेगा ही, ऐसा नहीं है कि एकदम वोट नहीं पड़ेगा।
कैसे वोट डाल पाएंगे?
फिलहाल तो कुछ ना कुछ असर तो पड़ेगा ही। जहाँ अदर बैकवर्ड कास्ट के लोग थाने चौकी जहाँ भी थे हटा दिए फॉरवर्ड कास्ट के, तो वहाँ थोड़ा बहुत असर तो पड़ेगा। ऐसा नहीं कि वोट बिल्कुल नहीं पड़ पाएगा, वोट तो पड़ेगा ही।
आप क्या करते हैं?
जी मैं अभी हॉस्पिटल मैनेजमेंट काम देखता हूँ।
अच्छा, निजी किसी क्षेत्र में काम देख रहे हैं, तो जो निजीकरण किया जा रहा है खेती होती का, ये सब अच्छा है?
जी जी। नहीं बिल्कुल अच्छा नहीं है, हम तो उसके खिलाफ हैं जो है।
हम्म हम्म तो निजीकरण मतलब निजी क्षेत्र में काम कर रहे हैं तो आपको तो निजी क्षेत्र अच्छा लगना चाहिए।
नहीं तो निजी बस मजबूरी है ना, इसलिए कर रहा हूँ। हम भी इलाहाबाद से पढ़े लिखे हैं, इसलिए लॉकडाउन की वजह से।
चलिए अच्छी बात है। भाई साहब आपका क्या नाम है?
शैलेश यादव, पूर्व जिला सचिव समाजवादी लोहिया वाहिनी।
अच्छा, आप SamajwadiParty के हैं।
जी।
देखिए लोगों का बड़ा दर्द है कि आप लोग जो है जब सत्ता आपकी आती है तो आप लोग पगड़ी बांध लेते हैं और पगड़ी मौर्य लोगों को नहीं बनवाते हैं।
ऐसा कुछ नहीं है, हमारे माननीय नेताजी कहते हैं कि SamajwadiParty बख्शीश की राजनीति नहीं करती, समाजवादी परिवर्तन की राजनीति करती है।
हम्म
हमारे नेताजी मुलायम सिंह यादव जी यही कहते हैं और हम लोग भी यही करते हैं।
हम्म
हमारे जितने कार्यकर्ता पदाधिकारी हैं सब लोग हमेशा परिवर्तन की राजनीति करते हैं, बख्शीश की राजनीति नहीं करते हैं।
अच्छा, साढ़े तीन साल में आपको योगी जी का कौन सा काम अच्छा लगा?
योगी जी का कोई कोई काम ही नहीं किए तो अच्छा क्या लगेगा, बस शिला दूसरे के शिलापट पे शिलान्यास का शिलान्यास कर रहे हैं बस।
एक भी काम आपको पसंद नहीं आया?
कोई काम ही नहीं किए तो पसंद कहाँ से आएगी।
चलिए भाई साहब, आपका क्या नाम है?
कुलदीप यादव जनवादी।
कुलदीप जी, कहाँ के रहने वाले हैं आप?
हम तो रहने वाले सुल्तानपुर के हैं।
अच्छा चलिए, आप सुल्तानपुर के हैं, लेकिन कुलदीप जी ये बताइए, साढ़े तीन साल में इनको कोई काम पसंद नहीं आया, आपको YogiAdityanath जी का कौन सा काम पसंद आया जरा बता दीजिए।
देखिए, YogiAdityanath जी ने बहुत बढ़िया बढ़िया काम किया है, हमारे नौजवान साथी इसको ध्यान नहीं दे रहे हैं। जैसे कि उन्होंने जो है, जो हमारे नौजवान हैं घरों से इंटरमीडिएट पढ़ाई कर करके इलाहाबाद जाते थे तैयारी करने के लिए, इनको परमानेंट नौकरी मिल जाती थी। अब इनको पाँच साल की नौकरी संविदा पर मिलेगी, उसके बाद आकर के घर पर ये जो निराई गुड़ाई काम करेंगे, हल खेतों में हल चलाने का काम करेंगे।
योगी जी ने काम और किया, अगर उनके सजाती लोग हैं तो नारा देते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का, लेकिन करवाएंगे बलात्कार, उसके बाद उनको संरक्षण देने का काम करेंगे। योगी जी एक काम और किए हैं बहुत बढ़िया, उन्होंने जाति आधारित लोगों को उठवा करके फर्जी इनकाउंटर करने का काम किया, फर्जी मुकदमे लदवा कर उनको जेल में ठूसने का काम किया, थर्टीन पॉइंट रोस्टर जैसी नीति ला करके केंद्र सरकार में इनको विश्वविद्यालय जाने से रोका, स्कॉलरशिप देने का काम बंद कर दिया। चूँकि ये पिछड़े, हमारे पिछड़े दलित समाज के जो लोग हैं, इनके बच्चे विश्वविद्यालय में पढ़ा करते थे, ये जाकर के पीएचडी करने का काम कर रहे थे, इनकी स्कॉलरशिप बंद कर दिया, वजीफा बंद कर दिया, फीस प्रतिपूर्ति बंद कर दिया, जिससे घरों में बैठे हैं, जानवर चराएं, जा करके जो है भैंस चराएं और जो है खेतों में किसानी करने का काम करें, इनके खेतों को जो है तमाम आवारा पशुओं को छोड़ करके उसको चरवाने का काम कर रहे हैं। तो हर तरह से योगी जी का काम ही काम है, बस लोगों का नज़र, लोगों की नज़र नहीं जा रही। बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं योगी जी ने, तमाम तरह के काम कर रहे हैं वो। देखिए पूरे जौनपुर में उन्होंने जो है अपने सजाती लोगों को जो है डीएम से लेकर के सिपाही तक, एसपी से लेकर के जो है सिपाही तक अपनी जात के लोगों को बैठा दिया। ये अच्छा काम है, बशर्ते हमको तय ये करना है कि अच्छे काम जो हो रहे हैं किसके लिए हो रहे हैं, ये पिछड़े पिछड़े दलितों के लिए हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं।
ठीक है कुलदीप जी, धन्यवाद। क्या नाम भाई आपका?
गुड्डू सोनकर, मैं जिला अध्यक्ष हूँ मुलायम सिंह यूथ ब्रिगेड का।
अच्छा ये बताइए, तो सोनकर समाज के तो आपके यहाँ के एक बड़े नेता हैं, क्या नाम है उनका भारतीय जनता पार्टी के?
माननीय जग विद्यासागर जी।
विद्यासागर सोनकर। तो विद्यासागर सोनकर जी ने यहाँ पर क्या क्या काम करवाए हैं जरा बता दीजिए।
अब कहने और करने में बहुत अंतर होता है। ये पूरी पार्टी ही सिर्फ वादे पे चल रही है और उसी वादे के अनुसार हमारे जो ज़िले के नेता हैं, अब नाम तो नहीं लेंगे, लेकिन वो वो भी जुमलेबाजी में ही आते हैं। जैसे बड़े बड़े सपने दिखाए गए मुंगेरी लाल की तरह, वैसे उस सपने में वो भी चल रहे हैं।
तो आप लोग भी नेता बनना चाहते हो कि नहीं?
अब पार्टी हमको जिला अध्यक्ष बनाई है और हम लोग पार्टी के कार्यकर्ता हैं और कार्यकर्ता होने के नाते हम लोग अब नेता क्या कार्यकर्ता हैं और मैं माननीय नेताजी के और हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी की नीति और उनके कार्यों पे चल रहे हैं।
तो यहाँ पर क्या कहते हैं जो उपचुनाव हो रहा है मल्हनी में, क्या लग रहा है आपको, क्या हवा पानी लग रही है?
जी, ये चुनाव हम सभी समाजवादियों का है और हम लोग इसको जीतेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। अभी हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी आए थे, योगी आदित्यनाथ जी ने, उन्होंने स्पष्ट कह दिया है कि यह सीट BJP को चाहिए। ये डीएम और एसपी को जो है कि अवगत करा के गए हैं कि आप लोग चाहे जैसे दीजिए। और इस विधानसभा में जितने एससी ओबीसी के जो भी कर्मचारी थे सबको हटा के इस क्षेत्र से बाहर कर दिया गया है। उनकी मंशा साफ है कि चाहे जैसे इस सीट को निकाला जाए, लेकिन वो अपने इस मंशे में कामयाब नहीं होने वाले हैं। यहाँ की जनता जाग चुकी है और यहाँ की जनता चढ़ बढ़ के हमारे बीच आज नहीं रहे। जो ये सीट थी माननीय स्वर्गीय पारसनाथ यादव जी ये यहाँ की जनता उनको बाईस हज़ार वोट से जिताई थी और उनके लड़कों को चौवालीस हज़ार वोट से जिता के और उनके नाम से एक सच्ची श्रद्धांजलि दे के यह सीट जिताएगी।
ठीक है, धन्यवाद। हमारे साथ मड़ियाहू के ब्लॉक प्रमुख हैं लाल प्रताप यादव जी। लाल प्रताप जी, आप चूंकि ब्लॉक प्रमुख भी हैं, बड़ी जिम्मेदारी है आप पर। हमारे मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि एंटी टास्क फोर्स बनाएंगे और बनी हुई है जो भूमाफियाओं के ऊपर कार्रवाई करती है, जमीन कब्जा नहीं होने देती है। क्या आपके ब्लॉक में जमीनों पर कब्जे नहीं हो रहे हैं?
पूरी तरह से पूरे ज़िले में लगातार केवल भूमि का ही कब्जा हो रहा है। भूमि का कब्जा, बलात्कार, हत्या इस सरकार में इसके अलावा और इससे बड़ा कार्य नहीं हो सकता। और धुआंधार हो रहा है और जो जिस तरह से जहाँ पे हैं लगातार और जो है भूमि ज़मीनों पे कब्जा कर रहे हैं, लगातार हत्याएं कर रहे हैं, लगातार बलात्कार कर रहे हैं।
नहीं, किसकी जमीन पर कब्जा किया गया?
अरे भाई, मेरी ज़मीन पे कब्जा कर रहे हैं और एक ब्लॉक प्रमुख की ज़मीन पे कब्जा हो रहा है। और लगातार इस ज़िले के जिलाध्यक्ष पुष्पराज सिंह, ऋतुराज सिंह लपट करके एक भूमाफिया है जिन्होंने फर्जी ढंग से अपना नाम चढ़वा लिया और लगातार मेरी ज़मीन पे कब्जा कर रहे हैं। मैंने डीएम के पास गया, एसपी के पास गया, सीओ के पास गया, एसएचओ के पास गया, मतलब किसी ने नहीं, पूरा का पूरा ठाकुरशाही है। और मेरी ज़मीन इसलिए कब्जा की है मैं यादव हूँ। अगर मैं भी ठाकुर होता तो मैं भी किसी पे कब्जा करता। ये हाल है। अगर कहीं किसी तरह का है कि अगर आप ठाकुर हैं तो बस आप पर्याप्त हैं। अब समझ जाइए कि डीआईजी आईजी साहब के पास मैं गया, आईजी साहब ने जब देखा कि इसमें फ्रॉड किया गया है, है तत्काल उन्होंने निर्देश किया।
नहीं, क्या फ्रॉड किया है, क्या फ्रॉड है उसमें?
उन्होंने अब न्यायालय के अभिलेखों में, न्यायालय के अभिलेखों में ओवरराइटिंग करके अपना नाम चढ़वा लिया। न्यायालय के अभिलेखों में फ्रॉड किया गया है और उसकी एफआईआर मैंने कराई, उस एफआईआर पे एक कोई सुनवाई नहीं। मतलब जो अपराधी हैं, जो वो, तीन सौ दो, चार सौ सड़सठ के जिनको दस साल सजा होनी चाहिए, लगातार पुलिस, लाइन बाजार थाना, जेपी सिंह और दुबे एसएसआई लगातार जमीन पे कब्जा करवा, उनको लगातार बैठा रहे। आज तो मैं थाने में गया, कहा आपके साथ मैं समझौता करा दे रहा हूँ, मेरी जमीन को फ्रॉड तरीके से करके कब्जा कर रहा हूँ, थाना दबाव डाला कि आप समझौता कर लीजिए। ये हाल है, मतलब बहुत ही बुरा हाल है। आप समझिए कि एक ब्लॉक प्रमुख की ज़मीन पे कब्जा कर रहे हैं तो आम आदमी, आम दलित पिछड़ों को, जो सामान्य किसान है, लगातार इस जिले में बहुत घटनाएं हो चुकी है, उनको कहीं मुंह भी नहीं खोलने दिया जा रहा है। ये हाल है।
ठीक ठीक लाल प्रताप जी, धन्यवाद। देखिए, ब्लॉक प्रमुख की जमीन पर कब्जा हो रहा है, इनका ऐसा कहना है। अगर ऐसा हो रहा है तो निश्चित रूप से मुख्यमंत्री की एंटी टास्किंग फोर्स कटघरे में खड़ी है। क्या नाम है मैडम आपका?
जी मैं पूनम मौर्य, मैं प्रदेश सचिव पिछड़ा वर्ग SamajwadiParty.
ये बताइए, पूरा मौर्य समाज नाराज है कि यादव जी पगड़ी बांध लेते हैं, तो अब जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं तो आप पगड़ी बांधकर उनकी दस योजनाएं बताइए, बढ़िया बढ़िया क्या क्या हैं।
देखिए, मैं तो SamajwadiParty की कार्यकर्ता हूँ और मैं बिना पगड़ी बांधे लगातार 24 घंटे पगड़ी बांधी रहती हूँ और लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहती हूँ। योगी जी की सरकार हो चाहे जिसकी सरकार हो, जो सही बात रहती है मैं कहती हूँ। ये यहाँ पर ज़्यादातर मौर्य समाज के लोग हैं और सम्राट अशोक के वंशज हैं, गौतम बुद्ध के वंशज हैं। ये तो हमेशा साफा बांध कर पैदा हुए थे। डेढ़ सौ साल इनके पूर्वजों ने राज किया। इनको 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 बिना पगड़ी के ये जो है कि पगड़ी वाले हैं। इनकी तो इनका तो इतिहास है पूरा। लेकिन जहाँ तक दस काम की बात है, योगी जी ने तो बहुत अच्छे अच्छे काम किए और उनका नाम बहुत कम लोग यहाँ जानते होंगे कि ठाकुर अजय सिंह बिष्ट है। आदित्यनाथ तो चोला रंगा लिए, भगवान बुद्ध ने भी भगवा पहना था तो वो पूरे एशिया को ज्ञान का प्रकाश दिए थे। लेकिन योगी जी जब भगवा पहने तो सत्ता के सिंहासन का वर्ण कर लिए और पूरे भगवा को जो बदनाम कर लिए। तो जिस पे मैं कहना चाहती हूँ कि एक बड़ी मशहूर कहावत है पूर्वांचल में, मुहावरा है कि माई आन्हर बाबू आन्हर, हमें छोड़ सब भाई आन्हर, के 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 दिया दिखाई बिजली जस भौजाई आन्हर। ये उत्तर प्रदेश सरकार का पूरा यही हाल है। दस काम जो है इनके नरेंद्र मोदी हो चाहे अजय बिष्ट जी हों, इनके बड़े बेहतरीन बेहतरीन काम है। राम राम जपना और अखिलेश यादव जी का काम अपना, फीता काटो गैंग। फीता काटो गैंग के मुखिया हैं हमारे मुख्यमंत्री जी, कोई काम हम नहीं करते, लेकिन चाहे वो इकाना स्टेडियम हो चाहे सिग्नेचर बिल्डिंग हो, जहाँ पर हेलीकॉप्टर उतरेगा। और योगी प्रधानमंत्री जी अपने लिए बहुत हाई प्रोफाइल जहाज मंगाए, लेकिन अखिलेश जी जो है बढ़िया सा पुलिस मुख्यालय बनवाया और यहाँ पर मेडिकल कॉलेज बनवाया जौनपुर में, जो आज कोविड के समय में निर्माणाधीन है, लेकिन उसका भी फीता उता काट के वो अपने स्वजाति के नाम से रख गए। दूसरा इनका काम है कि विकास मांगोगे तो दंगा दूंगा, विकास का विकास मांगोगे तो दंगा दूंगा, और रोजगार मांगोगे तो सार्वजनिक संस्थाओं को बेच दूंगा, न्याय मांगोगे तो जेल भेज दूंगा। डॉक्टर कफील खान जो निर्दोष इतने दिन तक जेलों में रहे और बड़ी मुश्किल से उनकी जमानत हुई। कानून का राज मांगोगे तो हत्या का प्रदेश दूंगा, बेटी बचाओ बोलोगे तो बलात्कार प्रदेश दूंगा। उदाहरण में है ठाकुर चिन्मयानंद और सेंगर। और स्मार्ट सिटी मांगोगे तो बलात्कार सिटी दूंगा। ये उन्नाव में आप देखते होंगे कि हर महीने पंद्रह दिन पर के बाद दलित और पिछड़े की बेटियों का लगातार बलात्कार हो रहा है। धरना प्रदर्शन करोगे सला सरकार के फ्लोर पर तो लाठी और गोली से पीठ को छेद दूंगा। जो कल तक रोता था संसद में, हमको आज डराता है, मालूम है हमको तुम्हारी पहचान, मवालियों वाले हो।
मालूम है हमारे, हमको तुम्हारी पहचान कि तुम मावालियों वाले हो। संविधान की बात याद दिलाओगे तो मनुस्मृति थोप दूंगा, भूख से मरने की बात करोगे तो गाय और गोबर भेज दूंगा। देशभक्ति और राष्ट्र की बात मत करना हमसे, हम काले वाले अंग्रेज हैं, नाथूराम गोडसे से बोल दूंगा। ये उनके बेहतरीन बेहतरीन काम हैं। और जो सरकार कहती थी अखिलेश यादव जी की सरकार में, माननीय अखिलेश यादव जी की सरकार में कि छप्पन एसडीएम बन गए और सत्रह में यही मुद्दा बनाया था। प्रधानमंत्री जी भी आए, आए थे जुमलेबाज जो हमारे प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव ने सारा दरोगा भर दिया थानों पर, सारा एसडीएम बना दिया और छप्पन यादव एसडीएम हो गए। यादव आयोग लिखने वाले आज क्या कर रहे हैं? उस पर कहना है अनहरा सिन्ही बाटे चीन चीन के। अपने स्वजाति लोगों को योगी जी आज के ज़माने में योगी आदित्यनाथ का जाति का होना ही सबसे बड़ी विद्वत्ता है, सबसे बड़ी योग्यता है। आ, उनके खिलाफ कुछ नहीं होने वाला है कि क्योंकि ठाकुर योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुखिया हैं। इतना बेटियों का बलात्कार हुआ, पहले पहले प, अखिलेश जी अखिलेश जी पहले यादव मारे गए तो मौर्य सोचा कि ये तो यादव मारे जा रहे हैं, उसके बाद मौर्य मारे गए तो यादव जी लोग भी सोचे कि ठीक है, लेकिन इन्होंने बाद में आवाज़ उठाई।
नहीं, आप बताइए, मौर्य हैं तो आप मौर्य, मौर्य की आवाज़ क्यों नहीं उठाती हैं? आपको किसने रोका?
उसके बाद फिर पटेल लोग मारे गए, कुर्मी लोग मारे गए, उसके बाद प्रजापति मारे गए। जो मैं कहना चाह रही हूँ अखिलेश जी कि योगी आदित्यनाथ ने एक रुपए का अनुतोष नहीं दिया, लेकिन जब वहीं लखनऊ की धरती पर तिवारी की हत्या होती है पुलिस के गोली द्वारा, और वही झांसी का पुष्पेंद्र जो मारे गए थे, पुष्पेंद्र यादव निर्दोष था वो बंदा, और उसकी रात में ही शव जला दिया गया जो पुलिस के द्वारा हत्या की गई थी, निर्दोष था, उसको एक रुपया नहीं देने का काम किया योगी आदित्यनाथ ने। लेकिन उस तिवारी की पत्नी को पचास हजार की नौकरी, एक करोड़ पचास हजार रुपए की नौकरी, उनकी बेटियों को एफडी पाँच पाँच लाख की और पचास लाख रुपया मिला था, पचास हजार की नौकरी मिली थी, और उनकी बेटियों को पाँच पाँच हजार को एफडी मिली थी और बंगला मिला था।
पचास हज़ार रुपये, पचास हज़ार नहीं मिला था, पचास लाख मिला था।
क्यों नहीं ये मौर्य लोग हैं, जो है यादव जी है या जो प्रजापति है, उनको ये अनुतोष क्यों नहीं मिल रहा है? मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, उन, उनको अनुतोष क्यों नहीं मिल रहा है? और जिन बेटियों का बलात्कार हो रहा है वो तो कहते हमसे बेटी बचा लो, लेकिन हम ही लोग ना समझते, ये जो ना समझ समाज बैठा है उसको क्या पता था कि ये रावण के भेष में आएंगे और उसको ले जाएंगे।
अच्छा ये बताइए, आप मौर्य जी के पास कभी शिकायत लेकर अपने समाज का गई, पहुंची?
देखिए अखिलेश जी, मैं माननीय मुलायम सिंह यादव जी के कारण आवाज़ उठाना जानी और लड़ाई लड़ना जानी। मैं जो है कि बिरादरी के नेता नहीं हूँ, मुझे मुलायम सिंह यादव जी ने नेता बनाया और आज मैं अपनी बिरादरी की भी लड़ाई लड़ती हूँ। मैं उनसे क्या मांगने जाऊँ? जो स्टूल मंत्री हो गए, जो डिप्टी सीएम माने उप माने चुप कर दिए, उनके सारे अधिकार फ्रीज है एक तरह से। वो बेचारे जब भी मुंह खोलेंगे मंदिर वहीं बनाएंगे, भिखारी की लाइन वहीं तैयार करेंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, रोजगार नहीं देंगे। आपने नहीं देखा था चुनाव के समय कि उन्होंने कलराज मिश्रा ने मंच से केशव मौर्य का हाथ झटक दिया था? क्यों झटक दिया था? इसलिए कि वो शूद्र समाज से थे और शूद्र समाज से थे तो उन्होंने हाथ झटक दिया।
तो जो है वो दिनेश शर्मा जी के काम होते हैं, लेकिन मुझे तो नहीं लगता है स्वामी प्रसाद मौर्य हो, बड़े कद के नेता थे और हैं भी, और जिस तरह से उनको पंगु बना के रखा गया वो लोग किसी बात पर बोलते ही नहीं है, क्योंकि ये लगता है कि महाभारत की सभा है, द्रौपदी की चीरहरण की जाएगी, लेकिन सारे लोगों ने सत्ता की मलाई खाने के लिए नमक खा लिया है, इसलिए वो मुंह नहीं खोलेंगे। समाज अपनी ऐसी तैसी में जाए, जब हम आएंगे तो फिर बनाएंगे, बताएंगे कि अगली बार हम ही मुख्यमंत्री बनेंगे और हमको वोट दीजिए, क्योंकि समाज को बेचकर अपनी कुर्सी फिट करनी है।
अच्छा, मल्हनी के बारे में बता दीजिए, मल्हनी उपचुनाव में क्या मुद्दा है?
देखिए, मल्हनी के चुनाव में जनता ने मन बना लिया है। यादव तो यहाँ बाहुल है, करीब एक लाख यादव है, वो तो मुट्ठी बांध लिया है, और जब यादव मुट्ठी बांध लेता है तो सर्व समाज उसके साथ चलता है। ऐसा नहीं है वो पांच वोट बढ़ाएगा। और मौर्य समाज ने भी कहा है कि नहीं, बहुत हो गया इनके गुंडा राज से, इनकी जातिवादी, इनके ठाकुर शाही से अब हमको मुक्ति चाहिए। अब आप जाइए, हम आपको आईना दिखाएंगे, आपके ठोको नीति को हम अस्वीकार करते हैं। अब आप बदला लेने का समय आ गया है। मल्हनी चुनाव में मौर्य समाज भी अपना टेरर दिखाएगा और केसों को भी आईना दिखाएगा।
ठीक है, धन्यवाद।
Thank you.
तो देखिए, पूनम मौर्य हैं, SamajwadiParty के नेता हैं। इनका कहना है कि योगी आदित्यनाथ ही नहीं, जो इनकी एक तरीके से सजाती है केशव मौर्य हैं, डिप्टी सीएम हैं, उन्होंने भी समाज के लिए जो कुछ करना चाहिए था वह नहीं किया। यही नहीं, निजीकरण को लेकर के वह नहीं बोलते हैं, केवल मंदिर की बात करते हैं और जब चुनाव का समय आता है तो गड्ढा मुक्त कराने की बात करते हैं। किसानों को लेकर के भारतीय जनता पार्टी के कोई भी नेता बोलना नहीं चाहते। केशव मौर्य भी बात इसलिए नहीं करना चाहते क्योंकि जो मौर्य समाज है वह काफ़ी हद तक खेती करता है और खेती के सवाल पर वह, वह स-, अ, खेती को लेकर के वह सवाल करता है। असल मुद्दा यह भी है, ये जो मल्हनी सीट है और यहाँ पर उपचुनाव हो रहा है, यहाँ पर यादव बाहुल सीट तो मानी ही जाती है, लेकिन पिछड़ा एक जो तरीके से कहा जा सकता है लामबंद इस मुद्दे पर हो रहा है कि निजीकरण एक बड़ा मुद्दा है जिस पर सरकार नहीं बोलना चाहती। किसान बिल को लेकर के केंद्र सरकार आई है, यह भी एक बड़ा मुद्दा है, सरकार नहीं बोलना चाहती। और हाल के दिनों में जो निजीकरण हुआ है रेलवे स्टेशन से लेकर के और ट्रेनों का भी निजीकरण किया गया है, इसको लेकर के भी सरकार नहीं बोलना चाहती है। युवाओं में रोष भी है और जो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी है वहाँ के कुछ छात्र भी हैं, उनका भी कहना है कि सरकार उनके मुद्दों को लेकर के हमेशा बैकफुट पर रही है, इसलिए चुनाव में इसका असर दिखेगा। और यही उनके असली मुद्दे हैं कि जनता इन्हीं मुद्दों पर वोट करेगी और जो उपचुनाव है उस पर अपना नेता खुद चुनेगी। भले ही यह चुनाव मुख्यमंत्री नहीं बनाता है लेकिन विधायक तय करता है। ऐसे में यही वह समय है जब वह अपना विधायक चुनेंगे। कैमरामैन नदीम के साथ FarkIndia के लिए अखिलेश किस्मुआ।